दोस्तों आज हम कवर करेंगे IPL 2019 से समंदी टोप 20 क्येशन वेरी इन्पोटेंट टोपी का एक्जाम में क्येशन पूछ लिए जाते हैं और इन सब को हम कुज से सोल करेंगे तो चलिए देखते हैं आपके कितने सही जवाब बनते हैं पहला क्येशन वेरी इन्पोटेंट क्येशन आईपिल 2019 विजेता टीम कुन सी है अगर आपने चुना ओप्सन ए मुंबाई इंडियांस तो बिल्कुछ सही जवाब चुना है देखी आईपिल 2019 की विजेता टीम है मुंबाई इंडियांस और उप विजेता है चेने सूपर किं अब जो विजेता टीम है उसे तो मिलेंगे 20 क्रोई और अगर कोई पूछ लेके भी पहला आईपिल कब खेला गया था 2008 में और जो आईपिल 2019 में खेला गया वो कौन सा संस्क्रण था बारवा संस्क्रण और ये मैच खेले गए थे 23 मार्ट से 12 माई तक अब दोस्तों विज मुके संबानी और उनकी बीबी नीता अंबानी ये मुंबई इंडियन्स टीम के मालिक हैं और चेने सूपर किंगस के मालिक कुन हैं बिलकुल इजी है मेरे भाई अप्सन डी एन सिरी निवासान ये चेने ही सूपर किंग्स के मालिक है नेक्स्ट सरवाधिक IPL जीतने वाले टीम बिल्कुल इजी किस्चन अप्सन डी मॉंबाई इंडियांस जिसने सबसे ज़्यादा बार यानि की चार बार आईल को जीता है अब वर्स देख लीजिए 2013, 2015, 2017, 2019 और इसके बाद 2021 भी हो सकता है देखिए डिजीट बन रहा है 13, 15, 17, 19 फिर उसके बाद 21 आएगा ना नेक्स्ट क्विश्टिन वेरी इंपोटेंट क्विश्टिन आईपिल 2019 में औरेंज कैप किस खिलाडी को मिला अप्सन बी डेविड वार्नर को मिला है ये सनराइजर हैदरावाद के खिलाडी है और इना ने 12 मैच में 602 में रन बनाए भाई ये जो औरेंज कैप है ना ये आईपिल के पूरे सीजन में जो सबसे ज़्यादा रन बनाते है ना उसे दी जाती है इससे पहले बात की थी औरेंज कैप की अब बात करने परपल कैप अप्सन ए इमरान ताहिर को मिला है ये चेनी सूपर किंक के खिलाडी है अच्छा ये परपल कैप क्यों दिया जाता है तो जो खिलाडी पूरे आईपिल सीजन में सबसे ज़्यादा विकेट लेता है ना उसे परपल कैप दे देते हैं इमरान ताहिर ने 17 मैचों में 26 विकेट लिये और इन्हें मिल गया परपल कैप नेक्स्ट आईपिल 2019 में सारवाधिक रन बनाने वाले भारतिय खिलाडी बात कर रहे हैं भारतिय खिलाडी ये अप्सन ए लोकेश राहूल जिन्होंने बारत की तरप से सबसे ज़्यादा रन बनाए पांसो तिरान में और पूरे सीजन में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले डेविड वारनर 620 में रन बनाए दे अब यह तो पीछे बताया मेरे भाई आपको बूल जाते हो और मेरे भ अप्सन डी जस्परीत बुम्रा जिन्होंने फाइनल में दो विकिट लिये और इन्हें मिल गया मैन आफ दा मैच नेक्स्ट आईपिल 2019 में गेम चेंजर आफ दा शीजन फाइनल मैच का अवार्ड किसे मिला अप्सन ए राहुल चहार देखिए इन्हें गेम चेंजर आफ दा शीजन यानि कि पूरे सीजन का गेम चेंजर का आवार्ड भी मिला है और फाइनल मैच गेम चेंजर का आवार्ड भी राहुल चाहार को मिला है क्या बात है वाई नेक्स्ट क्विश्टन वेरी इंपोटेंट क्विश्टन आईपिल 2019 में इमर्जिंग प्लेयर आफदा सीजन का किताब किसे मिला अप्सन भी सुबमन गिल और ये कुलकता नाइट राइडर्स के लिए खिलते हैं दोस्तों सभी क्विश्टन वेरी वेरी इंपोटेंट है किसी न किसी एक्विश्ट में आपकी मुलाकात इन से जरूर होगी जादा नहीं एक दो बार भी आप इस क्विश्ट को सौल कर लेंगे ना ये क्विश्टन आपको अपने आप याद हो जाएंगे नेक्स्ट आइपिल 2019 में फेयर बले आवार्ड की च्विश्ट को दिया गया नेक्स्ट आइपियल में सो मैच जीतने वाले पहले कप्तान कोन बने इन्प्टेंट किस्टन आप्सट ए महंदर सिंग् धौनी चेनी सूपर किंग्स के कैपटन महंदर सिंग धोनी सो मैच जीतने वाले कैपटन बन गई है next IPL में सो मैच जीतने वाली पहली टीम अब बात कर रहे हैं टीम की option B Mumbai Indians ऐसी पहली टीम है जो IPL में सो मैच जीत चुकी है और Mumbai Indians के कैपटन है रोहित सर्मा next question very important question IPL में 300 चक्के लगाने वाले पहले बल्लिबाज option A, Chris Gill IPL मैचों में 300 चक्के लगाने वाले पहले खिलाडी है Chris Gill और IPL 2019 में सरवाधिक चक्के यानि की 22 चक्के लगाने वाले खिलाडी option C, आंद्रे रसील इन्होंने IPL 2019 में सबसे अधिक चक्के लगाए कितने 22 चक्के next IPL 2019 में सरवाधिक चक्के लगाने वाले खिलाडी कोन है option A, अपना सिखर धावन कितने चक्के लगाए 64 next IPL 2019 में सबसे तेज सतक किसने लगाया option C, हारदिक पांड्या ने 17 गेंदों में अर्धसतक ठोक दिया और भाई, next question बिल्कुल छोटा सार, प्यारा सार और भाई, इसका जवाब तो थम्ने देना पड़ाएगा IPL 2019 के परायोजग कोन थे? चार भी कलप मिल रहे हैं भाई, पटा पट इसका जवाब दे देऊ और सुन ले ताई आले जग गल्द जवाब दिया ना, तो थारा मारा लटबा जगा सही सही जवाब दिये next, IPL 2019 में सरोस्रेश्ट मैदानवे पिछ का अवार्ड किसे दिया गया? अप्सन A हैदराबाद और भाई IPL का फाइनल मैच भी राजी उगांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद में खेला गया था तो दोस्तों IPL से संबन दी जो भी इंपोर्टेंट केस्टन थे वो हमने कवर कर लिये हैं उमीद है कि यहीं से आपको एक्जाम में एकडियो केस्टन देखने को मिल जाएंगे तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत